हेलो गाईज, वेलकम है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल प्रैक्टिकल वीर्ड होगे जिसमें हम कुछ ऐसे वीर्ड टॉपिक्स को डिस्कस करेंगे जो आज कल ट्रेनिंग पर चल रहे हैं और यह देखेंगे कि क्या उनके कुछ प्रैक्टिकल सॉलूशन्स पॉसिबल हैं और उनके क्या आउटकम्स होंगे तो ज्यादा देरी ना लेते हुए आज का हम टॉपिक स्टार्ट करते हैं जो की है सोलर पैनल और सिलिकॉन पर तो सबसे पहले मैं इस टॉपिक में आपसे यह डिस्कुस करना चाहूनी कि आपके सोलर पैनल होता क्या है और सोलर एनर्जी क्या है और सोलर एनर्जी तनी जरूरत क्यों परती है इसकी तो अब हम यह देखते हैं कि सोलर एनर्जी क्या होती है इसमें कोई पॉलूशन देखने को मिलेगा ना ही इसमें हम यह देखेंगे कि किसी तरीके का बहुत जादा इंवस्मेंट हो रहा है यही तो इसके सबसे बड़ी बात है तो क्या प्रॉब्लम है कि जो हम आज भी सोलर पैनल्स को अपने इंडिया में इतने जादा सेट अप न इसेमें बहुत बहुक्त सारी पौलिसीज और इसमा इस वीडियो में बात करेंगे सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ कि सोलर एनर्जी होती क्या है तो सोलर एनर्जी हें हमारी इस तरीके की एनर्जी है जो की हमें सन से मिलती है yes and solar energy को पाने के लिए हमें solar panels का अबिशकत होती है मतलब जरुरत होती है तो solar panels इतने जादा क्यों affordable है क्यों इतने costly रही है उसके बारे में भी discuss करेंगे तो सबसे पहली बार solar panel एक तरीके की ऐसी चीज है यदि इसको हम अपने घरों में लगा दें एक बार investment कर दें तो आगे के 20-30 साल तक के लिए हमें free energy मिलेगी yes correct free energy है ना कितनी प्यारी बात यही तो इसकी खास बात है और पर इतनी अच्छी चीज है तो इसका कुछ ना कुछ disadvantage भी होगा कुछ ना कुछ problems भी होगी तो सबसे मीन problem जो इसकी है वो यह है कि हमें यह जो इस नेट की energy है वो सिर्फ जब मिल पाती है जब हमारे आकाश में मतलब sky में sun होता है मतलब सूर्य हाँ पर एक बहुत अच्छी बात है कि हमारा जो देश भारत देश है उसका इस तरीके का location है हमारे वर्ड में कि हमें पूरे 300 दिन 365 दिन मैंसे पूरे 300 दिन बहुत अच्छी solar energy मिलती है yes इसलिए हम लोग इसमें बहुत अच्छ इसके efficiency 40-50% है पर हाँ अभी तक मतलब practical में में देखा जाए तो हम अभी 30-40% के बीच में ही लाई करते हैं उसके बाद जो इसका सब से negative point है पर हम उसको कही ना कही आज अच्छी तरीके से discuss करने वाले है वह है कि इसके अंदर जो use होता है silicon yes correct silicon हमारा देश कही ना कहीं सिल solutions है जिसमें हम सिलिकोन बना सकते हैं अपन इसमें अब बहुत ही कम अमाउंट में so सब से पहले में आपसे डिसक्स करना चाहूंगी कि solar panel में ऐसे क्या के चीज़े होती है जिसमें हमें investment करना पड़ता है तो solar panel के parts क्या-क्या होते हैं, solar panel में सबसे पहले frame होता है, glass होता है, EVA होता है, EVA में हमें जाने की बहुत ज़रुत नहीं क्या है, क्या है, क्या होता है, फिर है solar cell, फिर sheet and then junction box, तो हम आज focus करेंगे solar cell को, मैं एक आपको बार बता दूँ कि इतना अच्छा होने के बाद भी, इतना जाला population होने के बाद भी हमारी इंडिया में, अभी भी हम बहुत दूर है solar cell और solar panels को बनाने में, सबसे आगे कौन है, Germany, फिर चायना, Japan, Italy और USA, हाँ दोस्तों सही समझा, चायना, सेकिंड नंबर पर, तो इसे हमें कहीना कहीं टैकल करने की पहुँँ ज़रूद है, solar cell, solar cell में सबसे जागा क्या है, silica, silica से ही बनता है, तो हमें main क्या करना है, हमें silica को कहीना कहीं से extract करना होगा, silica पाने से, ना ही हम केवा solar panel बना सकेंगे, बलकि mobile chips, semiconductors, computers, laptops, इन सबका solution एक है, यदि हम अपने देश में पूरा 100% देशी तरीके से silica बना सकें, तो ऐसे नहीं कि हमारे इंडिया में silica की problem है, silica हमारे देश में बहुत सारे, बहुत सारे states में अभी बहुत अच्छे मात्रा में मिलता है, बहुत अच्छे अमांट में मिलता है, आंध्य प्रदेश, बिहार, दिली, खरियाना, करनाटिका, केरला, मध्य प्रदेश, राजिस्थान, तमिल नाडू, और सबसे हाई क्वालिटी का मिलता है, अलाबाद में, तो क्या है एक्च्छल प्रॉब्लम, एक्च्छल प्रॉब्लम है लैक ओफ टेखनोलोजी और हमारी थिंकिंग, हम आउट अप दबॉफ सोचने में अभी भी कहीं न कहीं बहुत पीछे हैं, हमें इसके बारे में सोचना होगा कि हमें सिलीका किस तरीके से इन सब चीजों से निकालना पड़ेगा, तो मैं इसके लिए भी आपसे बहुत सारे सॉलूशन आपके सामने लेकर रहूंगी, पर उससे पहले ये डिसकस करना जरूरी है, कि हमारी गवर्मेंट एक्च्छली में सोरा एनर्जी को प्रमोट करने के लिए हमारे दिश में तरक्या रही है, तो स 2022 तक यही हमारा टार्गेट है, दूसरा बहुत अच्छा है, सोलर एनर्जी सबसीडी स्की, येस, करेक्ट, इसके अकॉर्डिंग, यदि हम किसी भी गवर्मेंट से, मतलब यदि हम गवर्मेंट के पास जाएं और उससे बोले हैं कि हमें सोलर एनर्जी के फील्ड में कुछ सबसे अच्छी बात है, इंटरेशनल सोलर एलाइंस, जिसको 2015 में भारत और फ्रांस ने एक साथ मिलकर स्टार्ट के आता है, ऐसी बहुत सी कंट्री के लिए, जो हमारे इस तरीके के लोकेशन पर आती है, जिसमें बहुत अच्छी सोलर एनर्जी की सोर्स है, इसमें कोई सी कोई सी भी कंट्री आराम से आ सकती है, पर मेली जो स्टार्ट किया गया था, वो 120 कंट्री को मिला के स्टार्ट किया था, और इसका है अच्छी बात है, हमारे ही इंडिया में है, गुरुग्राम में, अब हम पॉसिबल सॉल्यूशन को डिसकस करते हैं, कि ऐसा क्या आ सॉल्यूशन अपने देश हे बहुत आराम से दून्टों सकते हैं, और सबसे अच्छी चीज है, हम इसको एक्स्क्रैक्ट कर सकते हैं, अग्री कल्चर वेस्ट से, ये तो बहुत अच्छी बात है, क्यों क्योंकि हमारे देश वैसा भी क्रिशी प्रधान देश है, मतलब तो इससे छिलो बात ही नहीं हो सकती है यह हमारे किसान नहीं के लिए भी बहुत अच्छा रहेगा और हम लोगों के लिए तो है लिए तो हम इससे कर सकते हैं चावल मतलब राइस ग्रेंज कॉर्ड बगैस मतलब जो गन्य का वेस्ट बश सकता है तो दूसरा है हमारा पूरा पूरा 90 परसें इसका मतलब सिलिकॉन की कहीं नहीं कोई कमी नहीं है बस कमी है लैक ऑफ टेखनलोजी की जो कि इस तरीके की हो कि हमारे पॉलूशन भीना पॉलूशन भीना और हम अराम से सिलिकॉन निकाल सके एं थर्ड इस बेरी ग्रेंग्रेंज सीलियर प्रोड़िक्स औ तो इसका एक्मार्टर सॉल्यूशन यह है कि हम अपने अग्रीं ग्री कल्शन के जितने भी जादा प्रोड़िक्स को लासके मार्टिट में उतना भडिया है मतलब हमेर्फ क्या प्रमोट करना है अग्रिकल्शन हमें में मोटिफ यह रखना है कि हम अपने किसान भायों के साथ मिलकर गवर्मेंट के साथ मिलकर इन सब वेजिटेबल्स को इन सब सोर्सिस को फूट सोर्सिस को प्रमोट कर सकें अभी भी हम बहुत पीछे हैं क्योंकि हमारा एक्रिकल्चर का जो जीडीप में कॉंट्रिबूशन है वो खारी 15.4 परसंट है हमें इसे बहुत जादा आगे लेके आना होगा हमें क्योंकि हमारे इंप्लॉइमेंट की भी बहुत आगे दाके शायद कमी आ जाएं तो हमें एक् अभी भी एक्रिकल्चर प्रड्यूस में सबसे आगे चाइना है फिर यूएस से है देन ब्राजील देन इंडिया देन रश्या तो नंबर फोर है इंडिया इसको नंबर बन पे लाना है मुझे पता है यह पॉसिबल है और हम सब मिलकर यह कर सकते हैं हम सब को यह मिलकर करना है मैं आपके साथ ऐसी ही वीडियो से लेकर फिर से आऊंगी और यह उमीद रखती हूं कि आपको यह वीडियो बहुत पसंद आई होगी और यदि यह वीडियो पसंद आई है तो अपने दोस्तों के साथ इस बारे में जरूर बाग करेगा कि हम सोड़ा एनर्जी के आज कर बारिश का सीजन स्टार्ट हो तुगा है तो कोरोना के चक्कर में यह मत बूज जाएगेगा कि आज पास बहुत सारी और भी डिसीज आ सकती है तो पानी का ज्यादा का ज्यादा सेविंग ना होने दें इधा हुदर गंदेगी का और अपने अपने आपका ध्यान र